iti की सभी सब्जेक्ट की प्रिपरेशन करने के लिए और सीबीटी एग्जाम पास होने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए दबाएं इस बेल आइकन को।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब पर और आप लोग देख रहे हैं iti Updates. तो गाइस देखिए, हम आपके लिए क्वेश्चंस लेकर आए जो कि employability स्किल में यहाँ पर ये क्वेश्चंस बहुत बार रिपीट हो चुका है और यही आने की ज़्यादा से ज़्यादा संभावना है। तो गाइस इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो गाइस देखिएगा इस क्वेश्चन का जो हम यहाँ पर डाटा देखने वाले हैं, यहाँ पर देख लीजिए ये क्या क्वेश्चन है। To be in a job और वर्क is, नौकरी या काम में होना क्या ज़रूरी रहता है, यहाँ पर आपके पास क्या होना चाहिए। तो 51 क्वेश्चन जो यहाँ पर है इसका आंसर है सही एम्प्लॉय, ठीक है, जॉब में और यहाँ पर क्या होना चाहिए, रोजगार होना चाहिए, यहाँ पर ध्यान में रखा जाता है। तो बावनवा देखिएगा 52, जो कि यहाँ पर 52 को हम यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर लगभग जो कि the ability to do is करने की क्षमता क्या होती है। तो यहाँ पर देखिएगा जो कि 52 का यहाँ पर सही आंसर है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं 3 स्किल, कौशल जो है वो करने का काम है। और यहाँ पर 53 देख लीजिएगा आप, यहाँ पर 53 का जो सही आंसर यहाँ पर गाइस देखिएगा, person with a growth mindset is always willing to, यहाँ पर देखिएगा 53 का सही आंसर यहाँ पर ए टू वाला ऑप्शन, ग्रो चेंज और लर्न के लिए हमेशा आदमी को या किसी भी स्किल्ड वर्कर को, सॉरी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ग्रो चेंज और लर्न को यहाँ पे यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको हमेशा तैयार रहना होता है। तो गाइस देखिएगा क्वेश्चन नंबर 54 का हम देखेंगे यहाँ पर jobs that have become outdated in the last past 5 years, नौकरियां जो पिछले 5 वर्षों में पुरानी हो गई है, कौन कौन सी हो गई है। अब देखिएगा 54 का जो यहाँ पर हम क्वेश्चन देख रहे हैं तो आप लोग आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर क्या पुरानी हो गई है। तो एस टी डी बूथ का जो ऑप्शन है ये यहाँ पर पुराना हो चुका है, क्योंकि अब ओला, उबर और स्विगी जैसे जो कि यहाँ पर, जो डिमांडिंग यहाँ पर जो कंपनियाँ वो ज़्यादा से ज़्यादा चल रही है। अब देखिए 21वीं सदी में यहाँ पर देख सकते हैं आप क्वेश्चन, 21वीं सदी के कार्यस्थल कौशल आपको रोजगार पाने में मदद कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो यहाँ पर 55 का हम यहाँ पर क्वेश्चन आपको बता रहे हैं तो इसका आंसर है ये to A one job market keep changing, यहाँ तक कि जॉब मार्केट में बदलता रहता है, जॉब मार्केट भी बदलता रहता है। तो गाइज आपको भी उसकी तरह बदलना पड़ता है। अब देखिए 56 क्वेश्चन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एथिक्स क्या होते हैं, आपको पता होना चाहिए एथिक्स क्या होते हैं। तो आप यहाँ पर देखिएगा सही और गलत तय करें कि मानव आचरण के लिए क्या सही है और क्या गलत है, इसको हम एथिक्स बोल सकते हैं। 56 का जो सही आंसर है गाइज यहाँ पर है 1 नंबर ए यहाँ पर सही आंसर है गाइज। अब देखिए 57 का देख लीजिएगा, यहाँ पर वैल्यूज आर, वैल्यूज क्या होती है हमारे दृष्टिकोण, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये ऑप्शन सही है, कौन सा वाला, वैल्यूज। 57 का जो सही आंसर है ये ए टू है। यहाँ पर आपके वैल्यूज, आपके मान है, ये चीज़ें 58 देख लीजिएगा। 58 में हम देखेंगे is the is a brief statement about purpose and principles of the constitution. संविधान के उद्देश्य और सिद्धांतों के बारे में संक्षिप्त विवरण क्या है? तो यहाँ पर देखिए प्रस्तावना, प्रियम्बल, द प्रियम्बल हम यहाँ पर बोल सकते हैं क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन का मेन पार्ट है, सबसे पहले आता है। अब देखिए 59 क्वेश्चन हम देख सकते हैं, अनुचित पद को पहचान, identify the improper term, improper term यहाँ पर है। तो यहाँ पर 59 का सही आंसर यहाँ पर है ये one green pollution, identify the improper term, क्योंकि water pollution, air pollution, sound pollution और ग्रीन पोल्यूशन नहीं होता, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, ये चीज़ आपको इसमें से अनुचित पद को पहचानना था। 60 क्वेश्चन देखिएगा, people from all religions और no religions are treated equally means democratic. अब देखिए आप यहाँ पर देखिए peoples for from all religions और नॉन नो रिलीजन्स are treated equally, मतलब कि आप सभी को, सभी धर्मों या किसी भी धर्म के लोगों को, लोगों के साथ समान व्यवहार नहीं किया जाता है, तो उसमें क्या कहा जाता है, क्योंकि वहाँ पर क्या कहता है, तो उसको 60 जो क्वेश्चन है हमारा उसका सही आंसर है ये, सॉरी ए फोर। ठीक है, 60 का जो आंसर है हमारा ए फोर ही यहाँ पर दिखाया गया है, सेकुलर कंट्री, धर्मनिरपेक्ष देश कहा जाता है। अब देखिए 61 में देखिएगा dot dot is major changes take place in manufacturing. Manufacturing करने के लिए परिवर्तन, परिवर्तन मैन्युफैक्चरिंग में प्रमुख परिवर्तन होते हैं। मैन्युफैक्चरिंग ग्रीन रेवोल्यूशन, मैन्युफैक्-, अब देखिए इंडस्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग होता है तो यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग में क्या होता है तो इंडस्ट्री रिवोल्यूशन होता है। तो 61 का जो सही आंसर यहाँ पर ए टू, यहाँ पर ऑप्शन सही है, इंडस्ट्री रिवोल्यूशन। 62 का हम यहाँ पर देखेंगे तो 62 में देखिए फर्स्ट इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन कब हुआ था, तो ये हुआ था 18वीं शताब्दी में। ठीक है, 18वीं सदी में हुआ था, ये यहाँ पर सही आंसर ध्यान में रखिएगा। 63 और देखिए हार्ड स्किल क्या होता है, हार्ड स्किल यहाँ पर देखेगा, हार्ड स्किल, हार्ड स्किल आपको यहाँ पर सीखना होगा क्योंकि हार्ड स्किल आपको यहाँ पर 60 वर्ड पर मिनट टाइम स्पीड, ये यहाँ पर हार्ड स्किल होता है, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। मतलब ऑप्शन जो देते हैं उनमें से आपको चूज करने होंगे। 64 का हम यहाँ पर देखेंगे जो कि यहाँ पर grow yourself you must, अपने आप को विकसित करने के लिए आपको क्या चाहिए, तो ठीक है यहाँ पर आपको अपने कार्यस्थल को जाना, खुद को जानो। यहाँ पर देखिए जो कि आपने आपको विकसित करने के लिए आपको क्या चाहिए, ठीक है, ये आपको पहचानना है, तो यहाँ पर आपको है खुद को जानना जरूरी है, ये तो ऑप्शन यहाँ पर सही है। 65 देखिए टाइम मैनेजमेंट क्या है, मैनेजिंग टाइम, यहाँ पर 65 का भी आंसर यहाँ पर क्या आ रहा है, ए वन यहाँ पर आ रहा है, अपना कार्य समय पर पूरा करना करे, ये इसको बोलते complete your task on time. यहाँ पर है ये वन ऑप्शन 65 का सही आ रहा है। अब देखिए 66 का देखिए, अ रिज्यूम शुड बी, एक रिज्यूम क्या होना चाहिए, ठीक है, छोटा और सटीक, फैंसी कलरफुल नहीं होना चाहिए, हैविंग लॉन्ग एंड डिटेल भी नहीं होनी चाहिए, समरूप और संक्षिप्त नाम होना चाहिए, ये भी गलत है। तो यहाँ पर देखिए 66 का जो सही आंसर है यहाँ पर देख सकते हैं ये वन ऑप्शन सही है, छोटा और सटीक आपका रिज्यूमे होना चाहिए। अब देखिए 67 क्वेश्चन देखिएगा, किसी कार्य में कार्य में किए जाने वाले कर्तव्य जिम्मेदारियों का लिखित विवरण डॉट डॉट कहा जाता है। तो देखिएगा यहाँ पर क्या कहा गया है, 67 का जो सही आंसर है यहाँ पर A two option job description यहाँ पर सही आंसर है। यहाँ पर आपको ये रट के जाना यार गाइस, जिस जो जो मतलब कि क्वेश्चन सिंपल है वही क्वेश्चन ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम में आ सकते हैं। After receiving interview call what is the next step, आपको इंटरव्यू का कॉल आता है तो आप अगला कदम क्या उठाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा आपको प्रिपेयर ये रिज्यूम भी नहीं करना, आपको इंटरव्यू में जाना है। ए थ्री यहाँ पर सही ऑप्शन है क्योंकि ये 2 से 3 बार रिपीट हो चुका है गाइस, ये यहाँ पर आपको करना है। अब देखिए चॉइस, अब देखिए अंग्रेजी का ये है, ठीक है, choose suitable W H word for the given sentence dot dot animal do you like, यहाँ पर सही ऑप्शन आता है। 69 में देखिएगा यहाँ पर सही आंसर है आपका ये one, which animal do you like, ये ऑप्शन यहाँ पर सही है। 17 देखिए, दिए गए वाक्य में रोहन के बाद सही विराम चिन्ह चुने, Rohan David and Ram are playing hide and seek. अब देखिए यहाँ पर रोहन के बाद क्या बोला है कि सही विराम चिन्ह चुने रोहन के, रोहन के बाद, ठीक है। अब देखिए 70 जो क्वेश्चन है यहाँ पर इसका सही आंसर है ये वन ऑप्शन सही है, कॉमा है यहाँ पर, ये भी ध्यान रखिए। 71 में देख सकते हैं आप यहाँ पर 71 में हम यहाँ पर देख रहे हैं दिए गए प्रश्न के लिए सही उत्तर चुने, how you have been very well and you, यहाँ पर सही ऑप्शन है। 71 का भी यहाँ पर दो आप देख सकते हैं ये वन ही ऑप्शन यहाँ पर सही आ रहा है, यही वेरी वेल एंड यू। अब देखिए 72 का देखिएगा, दिए गए प्रश्न की सही प्रतिक्रिया चुने, when did the accident happen, when did the accident happen. अब देखिए when did the accident happen, जब एक्सीडेंट होता है तब आप क्या प्रतिक्रिया चुनते हो, ये यहाँ पर ऑप्शन है। तो 72 का ये थ्री ऑप्शन है, at the 10:30 last night. यहाँ पर पूछा क्या गया है, कब एक्सीडेंट हो चुका था, तो एट 10:30 लास्ट नाइट मतलब कल रात दस साढ़े दस बजे हो चुका था। 73 देखिएगा, choose the correct tense and verb, I dot dot music when I was child, क्रिया का सही काल चुनिए। अब देखिएगा यहाँ पर आपको चुनना है 73, क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है ये फॉर लर्नड, यहाँ पर कौन सा है, यहाँ पर आंसर है सही लर्न ऑप्शन सही है यहाँ पर। और लास्ट, लास्ट सेकंड लास्ट हम देखें curriculum vitae is also known as, इसको भी क्या बोल सकते हैं हम, 74 को हम यहाँ पर इसको भी रिज्यूम में बोल सकते हैं सर्कलम वाइटी का, जो कि यहाँ पर ये सेम ही नाम आता है, तो गाइस आपको ध्यान में रखना है। और एक देखो 75 का क्वेश्चन देखिए लास्ट वाला, इस fill in the blanks with the comparative adjective, your pencil is dot dot than mine. Sharp है, शार्पर है, ब्लंट है, थिक है, कौन सी है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं शार्पर देन माइन। तो यहाँ पर 75 का यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है, ए टू ऑप्शन यहाँ पर सही आ रहा है। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आता है और अगर आपको पीडीएफ चाहिए होगा तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक और व्हाट्सएप का ग्रुप दिया गया है, तो गाइज वहाँ पर ज्वाइन हो जाएगा। और आपको अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज, जय हिंद।